तेलंगाना के कई हिस्सों में लगातार जोड़दार बारिश की खौफनाक तस्वीरें सामने आई हैं भारी बारिश के कारण सडकों और निचले आलाकों में पानी भर गया हैदराबाद में फलक नुमा के पास बरकस से एक वीडियो सामने आया जहां पर एक शक्स बाल के पानी में पेज बहाओ के साथ बहता हुआ दिखाई दे रहा है इस वीडियो में कुछ लोग शक्स को बचाने की कोशिश कर रहे हैं और मदद के लिए चिला रहे हैं मुश्किल में फस्ता शक्स आगे आते एक खंबे को पकरने की कोशिश करता है लेकिन बहाओ इतनी तेज है कि वो आके बह जाता है वीडियो तो सामने आया लेकिन ये पता नहीं चल पाए कि आखिरकार शक्स को बचाया जा सका या नहीं वहीं एक और वीडियो सामने आया है जिसमें पानी के तेज बाहाओ में गाली तक बहती हुई दिखाई दे रही है जोदार बारिश के कारण फुल टैंक लेवल पर पहुँचने के बाद चार गेट खुल कर हिमायत सागर का पानी मूसी नदी में छोड़ा जा रहा है ये वीडियो देखते वही ये वीडियो देखिए जहां जोड़दार बारिश के बाद बरबादी का नजारा भी सामने आया तेलंगाना में बारिश ने ऐसा कहर बरपाया है बारिश के कारण हुए हाथसों में कम से कम बारे लोगों की मौत हो गई है जिसको देखते हुए सरकार ने सरकारी और गैर सरकारी संस्थानों में दो दिन की छुट्टी का एलान किया है और लोगों को घरों में रहने की सलहा दी गई है हैदराबाद में अगले 48 खंटे भी भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है फिलाल इस वीडियो में इतना ही नमस्कार